नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ नबीला उरूज और आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar. लखनऊ के विभूति खंड गोमती नगर स्थित होटल हिल्टन में सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस दौरान श्री आनंदम धाम ट्रस्ट वृंदावन के संस्थापक सदगुरु श्री रितेश्वर जी महाराज ने पत्रकारों को संबोधित किया। बता दें कि सदगुरु श्री रितेश्वर जी महाराज सनातन संस्कृति के संवाहक एवं पूरे देश में सनातनी व्यवस्था की मजबूती के लिए समाज को जागृत करने के लिए प्रयास करते रहते हैं। वहीं कार्यक्रम के दौरान रितेश्वर जी महाराज ने पाँच राज्यों में हुए चुनाव में हुई भाजपा की जीत को लेकर जनता का आभार जताया। साथ ही जनता का आभार जताने के लिए छत्तीसगढ़, तेलंगाना, मध्य प्रदेश, राजस्थान में जागरण यात्रा करने का ऐलान किया।
मैं जयपुर से लखनऊ आया हूँ। यहाँ कुछ वैवाहिक कार्यक्रम में मैंने भाग लिया है और उसके बाद कुछ सांस्कृतिक कार्यक्रम थे। मूल रूप से भारतीय लोकतंत्र में पाँच राज्यों में हुए चुनाव में जो मतदाता जागरण यात्रा हमने हर राज्य में निकाली और वहाँ पर मतदान का प्रतिशत बढ़ा, उसके लिए हम पुनः उन मतदाताओं को धन्यवाद देने के लिए एक जागरण यात्रा निकालेंगे, धन्यवाद यात्रा, और उसका प्रारंभ हम छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना और मध्य प्रदेश में करेंगे। मतदाताओं ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, अच्छी सरकार चुनी है। मैं भारतवर्ष के लोगों से पुनः कहना चाहूंगा कि ये महान पर्व है, इसको भूलिएगा मत। अगर ये पर्व चूक गए तो आने वाले होली, दीपावली और दशहरा पर्व को भी चूकने की संभावना हो सकती है। सनातन शिक्षा बोर्ड को लेकर के हमने काफ़ी काम किया है, होमवर्क किया है। सनातन शिक्षा बोर्ड का अर्थ यह है, 145 करोड़ भारतीय जिस संस्कृति को मानते हैं उस संस्कृति के तहत हमें शिक्षा दी जाए, इसके लिए हमने सनातन शिक्षा बोर्ड का मांग किया है, सरकारों तक बातें पहुंचाई हैं, जनता के साथ मिलकर के हम प्रयास कर रहे हैं और तब तक के लिए हजार एकड़ भूमि में एक सनातन महाविद्यालय हम खोलने जा रहे हैं, जहां पर सनातन शिक्षा को देने के बाद बच्चे कैसे राष्ट्रभक्त होंगे, मानव प्रेमी होंगे और विकसित होंगे, इसका डेमो हम करके इस दुनिया। देखिए, कृष्ण जन्मभूमि आंदोलन में भी मैं हूं और मुझे पूरा विश्वास है कि वहां चार सौ बानवे वर्ष लगे, यहाँ चार सौ बानवे दिन भी नहीं लगेंगे और कृष्ण जन्मभूमि मुक्त होगी और दिव्य भव्य मंदिर का निर्माण भगवान श्री कृष्ण का हो।
फिलहाल इस खबर में इतना ही। इस तरह की तमाम और खबरों के लिए बने रहिए AajKiKhabar के साथ।